आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमारे पास दिया हुआ है कि which of the following is a benzenoid aromatic compound मतलब कि ये जो चार हमारे पास कंपाउंड दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा कंपाउंड जो है वो एक बेंजेनॉइड एरोमेटिक कंपाउंड होगा। तो अगर हम बेंजेनॉइड एरोमेटिक कंपाउंड कंपाउंड की बात करें तो बेंजेनॉइड एरोमेटिक कंपाउंड किस तरीके का होता है? तो वैसे compounds that contains more than one benzene rings compounds that contains more than one benzene ring उसको हम क्या बोलते हैं? बेंजेनॉइड एरोमेटिक कंपाउंड बोलते हैं। ठीक है? तो हम देख सकते हैं कि हम अब बारी बारी से क्या करेंगे कि सारे का स्ट्रक्चर देख लेंगे और उसमें पता कर लेंगे कि किसमें एक से ज़्यादा बेंजीन रिंग प्रेजेंट है। ठीक है? तो अगर हम फ़र्स्ट स्ट्रक्चर की बात करें जो कि क्या है? एजुलिन। तो एजुलिन का स्ट्रक्चर क्या होता है? तो एजुलिन कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बनाता है। ठीक है? मैं बना के आपको दिखाता हूँ ये एजुलिन का स्ट्रक्चर किस तरीके से होता है। तो ये कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर है, ठीक है? और यहाँ पे एक ग्रुप होता है कुछ इस तरीके से, ठीक है? तो हम देख सकते हैं कि यह हमारा बॉन्ड जो होगा वो किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। यहाँ पर एक बॉन्ड, यहाँ पे एक बॉन्ड, यहाँ पे एक बॉन्ड होता है, फिर इस जगह एक बॉन्ड होता है, ठीक है? और एक बॉन्ड हमारे पास यहाँ पे होता है। तो ये हमारे पास एजुलिन का स्ट्रक्चर है। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर नंबर, यहाँ पर बेंजीन रिंग्स तो है ही नहीं, तो ये जो होगा एक benzoic aromatic, benzenoid aromatic compound नहीं होगा, ठीक है। अब हम सेकंड की बात करते हैं, तो सेकंड में हमारे पास क्या दिया हुआ है? ट्रोपोन दिया हुआ है, ठीक है। तो ट्रोपोन का स्ट्रक्चर क्या होता है? तो ट्रोपोन का जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। ट्रोपोन का ऐसा कुछ स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। और डबल बॉन्ड्स जो होते हैं वो इस तरीके से आते हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पर भी हमारे पास एक भी बेंजीन रिंग नहीं है, इसका मतलब ये भी एक बेंजोनॉइड एरोमेटिक कंपाउंड नहीं होगा, ठीक है। हमारे पास थर्ड में क्या है? थर्ड में ऑप्शन में हम देख सकते हैं ट्रोपोलोन है, ठीक है, ट्रोपोलोन। तो ट्रोपोलोन का स्ट्रक्चर क्या है? तो ट्रोपोलोन का स्ट्रक्चर जो होता है वो कुछ इस तरीके से हमारे पास होता है, ये कुछ इस तरीके से हम बना रहे होते हैं, ठीक है। और बॉन्ड का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है? यहाँ पे एक बॉन्ड, यहाँ पे एक बॉन्ड, यहाँ पे एक बॉन्ड, ठीक है, और ऊपर में एक डबल बॉन्ड होगा और इस जगह पे एक एच होता है। तो ये हमारे पास ट्रोपोलोन का स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि एक भी बेंजीन का रिंग नहीं है, तो इसका मतलब ये थर्ड ऑप्शन जो होगा ये भी हमारा गलत होगा। लेकिन जो हम फोर्थ की बात कर रहे हैं फेनेंथ्रीन, तो फेनेंथ्रीन किस तरीके से दिखता है? फोर्थ ऑप्शन की बात कर रहे हैं फे फेनेंथ्रीन के लिए, तो ये इसका स्ट्रक्चर जो होता है वो कुछ इस तरीके से होता है। हमारे पास एक बेंजीन रिंग यहाँ होता है, ठीक है, उसके बाद फिर एक बेंजीन रिंग जो है वो कुछ इस तरीके से होता है यहाँ पे, और जो तीसरा बेंजीन रिंग है वो कुछ इस तरीके से होता है। तो हम देख सकते हैं यहाँ पर एक नहीं बल्कि तीन तीन बेंजीन रिंग है और ये तीनों एक दूसरे के साथ फ्यूज्ड हैं, मतलब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर ये benzo benzene benzenoid organic aromatic compound बनाएँगे क्योंकि यहाँ पर more than three benzene rings है। तो हम देख सकते हैं हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, फोर्थ ऑप्शन जो होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।